नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस क्लास में UP Police एग्जाम के लिए सामान्य ज्ञान का प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करेंगे। 27 जनवरी 2019 शिफ्ट फर्स्ट में जो भी प्रश्न सामान्य ज्ञान विषय के अंतर्गत पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को आज के इस क्लास में देखेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत की पहली इंजन रहित speed train train 18 integral coach factory द्वारा विकसित की गई थी। किस इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित की गई थी आपको यह बताना है। ऑप्शन आप सभी के सामने है, चित्तरंजन, पटियाला, चेन्नई, कपूरथला। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है चेन्नई। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ट्रेन 18 का निर्माण दोस्तों चेन्नई इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित किया गया है। यह भारत की पहली इंजन रहित ट्रेन है, इसे याद रखिएगा। इसका नाम दोस्तों 26 जनवरी 2019 को परिवर्तित करके वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न है, आप लोग ध्यान से सभी प्रश्नों को देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताते हुए चलिए। नवंबर 2018 में भारत ने किस देश के साथ 500 बिलियन डॉलर के सौदे पर हस्ताक्षर किया है, जिससे स्थानीय स्तर पर दो गोपनीय युद्ध पोतों एस चार सौ का निर्माण किया जाएगा? आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है रूस। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। भारत और रूस ने गोवा में दो गोपनीय युद्ध पोतों के निर्माण के लिए 500 बिलियन के अनुबंध पर हस्ताक्षर किया है, जो वर्ष 2027 तक वितरित होने की उम्मीद है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये करंट अफेयर का प्रश्न है, इस बार भी इसी तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, इसलिए ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी के पास स्थित है, कहाँ पर स्थित है आपको यह बताना है, आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है हैदराबाद। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद में स्थित है। यह भारत की प्रमुख पुलिस प्रशिक्षण संस्थान है, इसे याद रखिएगा। इस अकादमी की स्थापना दोस्तों 15 सितंबर 1948 को हुई थी। 15 सितंबर 1948 को हुई थी, ठीक है। कहां पर? माउंट आबू में केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण के रूप में इसकी स्थापना की गई थी, माउंट आबू राजस्थान में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, नवंबर 2018 में किस भारतीय राज्य की विधानसभा भंग कर दी गई थी? आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, जम्मू कश्मीर। नवंबर 2018 में जम्मू कश्मीर राज्य की विधानसभा भंग कर दी गई थी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप लोग देखिए करंट अफेयर से प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाते हैं। ऐसे ही प्रश्न UP Police एग्जाम में करंट अफेयर के अंतर्गत पूछे जाते हैं। ध्यान से देखते हुए चलिए। महाधमनी के शीर्ष पर शुरू होती है, किसके शीर्ष पर शुरू होती है? तो इसका जवाब है दोस्तों बायां निलय के शीर्ष पर शुरू होती है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। महाधमनी दोस्तों शरीर की सबसे बड़ी धमनी होती है, ठीक है। महाधमनी बाएँ निलय के शीर्ष पर शुरू होती है। और याद रखिएगा महाधमनी की दीवार में कोलेस्ट्रॉल टुकड़े का निर्माण होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, गैल्वेनाइजेशन का मतलब इस्पात को की पतली परत के साथ आवरण करना है। किसकी पतली परत के साथ आवरण करना है आपको यह बताना है। तो इसका जवाब है दोस्तों जस्ता। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। गैल्वेनाइजेशन का मतलब इस्पात को जस्ते की पतली परत के साथ आवरण करना है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सी सिक्सटी एक अणु है जिससे के रूप में व्यवस्थित सिक्सटी कार्बन परमाणु होते हैं। यहाँ पर खाली स्थान में क्या भरा जाएगा आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बारह पंचभुज और बीस षटभुज। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सी सिक्सटी एक अणु है जिसमें साठ कार्बन परमाणु होते हैं, जिन्हें बारह पेंटागन और बीस हेक्सागोन के रूप में व्यवस्थित किया जाता है। ठीक है, व्यवस्थित किया जाता है। इसका आकार दोस्तों एक फुटबॉल के गेंद के समान होता है, इसे याद रखिएगा। सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला जिसमें 80 प्रतिशत से 90 प्रतिशत कार्बन होता है वह है, वह क्या है आपको यह बताना है। तो इसका जवाब है दोस्तों एंथ्रेसाइट्स। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एंथ्रेसाइट दोस्तों कोयला, एंथ्रेसाइट जो कोयला होता है ये सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला होता है। इसमें उच्च ऊर्जा सामग्री, उच्च कार्बन प्रतिशतता होती है, लगभग पचासी प्रतिशत से पंचानवे प्रतिशत तक इसमें कार्बन होता है। जबकि दोस्तों यहाँ पर जो पीट कोयला लिखा है, ये पीट कोयला सबसे कम गुणवत्ता वाला कोयला माना जाता है। इसमें 50 से 60 प्रतिशत कार्बन पाया जाता है। नेक्स्ट है, को छोड़कर निम्न सभी संघनन बहुलक हैं। किसको छोड़कर सभी संघनन बहुलक हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है पॉलीप्रोपोलिन। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। पॉलीप्रोपोलिन एक थर्मोप्लास्टिक बहुलक और यह एक कठिन और क्रिस्टलीय थर्मोप्लास्टिक है दोस्तों, जो प्रोपेन से उत्पन्न होता है, इसे याद रखिएगा। पॉलीप्रोपोलिन को छोड़कर यहाँ पर अन्य सभी संघनन बहुलक हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर ने में एक कार्यालय बनाया है जहाँ पूर्व छात्र संजीव खोसला को संस्थान का विदेशी ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है।
तो इसका जवाब है दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है न्यूयॉर्क। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। आईआईटी कानपुर ने विदेशों में योग्य शिक्षकों की खोज, संस्थान के पूर्व छात्रों से कोष जुटाने और अनुसंधान को महत्व देने के लिए अमेरिका के न्यूयॉर्क में अपना कार्यालय खोला है, जहाँ पर पूर्व छात्र संजीव खोसला को संस्थान का विदेशी ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये दोस्तों 2019 का प्रश्न है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। करंट अफेयर का प्रश्न है 2019 का। प्रीवियस ईयर के ये सभी प्रश्न है, ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड द्वारा कांस्टेबल सिविल पुलिस की नियुक्ति में शारीरिक क्षमता परीक्षा में पुरुष अभ्यर्थियों को दौड़ने की ज़रूरत होती है। कितने किलोमीटर दौड़ने की ज़रूरत होती है? तो इसका जवाब है दोस्तों 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर दौड़ने की ज़रूरत होती है पुरुष अभ्यर्थियों को। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ग्रहण की थी? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है श्री राम नाईक। 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में श्री राम नाईक ने शपथ ग्रहण की थी। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में दोस्तों आनंदीबेन पटेल को नियुक्त किया गया है, जिन्होंने राम नाईक की जगह ली है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस ज़िले को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है? आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है मुरादाबाद। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद ज़िले को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यह जिला दोस्तों रामगंगा नदी के तट पर स्थित है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वर्ष सोलह में बहादुरपुर के युद्ध में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह सुजा को शाहजहां के पोते ने हराया था। किसने हराया था आपको यह बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सुलेमान सिकोह। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बहादुरपुर का युद्ध दोस्तों सोलह में उत्तराधिकार का प्रथम युद्ध था। इस युद्ध में दारा शिकोह के लड़के सुलेमान सिकोह तथा अंबर के राजा जय, जयपुर के राजा जयसिंह ने 24 फरवरी सोलह को बहादुरपुर के युद्ध में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह सूजा को पराजित किया था। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, फिरोजाबाद में 200 वर्षों से भी अधिक समय से का उत्पादन किया जा रहा है। किसका उत्पादन किया जा रहा है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है कांच की चूड़ियाँ। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कांच की चूड़ियों का उत्पादन फिरोजाबाद में 200 वर्षों से भी अधिक समय से किया जाता रहा है। इस शहर को दोस्तों सुहाग नगरी के नाम से भी जाना जाता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। कौन सा कथक घराना उस नृत्य शैली के आध्यात्मिक पहलुओं पर अधिक ध्यान देता है?
तो इसका जवाब है दोस्तों लखनऊ घराना। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है और लखनऊ कथक घराना नृत्य शैली की आध्यात्मिक पहलुओं पर विशेष ध्यान देता है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। सभी पॉइंट ध्यान से सुनते हुए और देखते हुए चलिए। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार महाकाव्य रामायण में भगवान श्री राम अयोध्या के शासक थे, जो की राजधानी थी। अयोध्या किसकी राजधानी थी आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है कोसल। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार महाकाव्य रामायण में भगवान श्री राम अयोध्या के शासक थे, जो कोसल की राजधानी थी। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। किस भारतीय ने अर्थशास्त्र में नोबेल मेमोरियल पुरस्कार जीता है? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है अमर्त्य सेन। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नोबेल पुरस्कार दोस्तों, नोबेल फेडरेशन के द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है, जो कि शांति, भौतिक, चिकित्सा विज्ञान, अर्थशास्त्र, रसायन और साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। इसे आप लोग याद रखिएगा। अमर्त्य सेन को दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में, याद रखिएगा, उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम द्वारा लिखित आत्मकथा का शीर्षक क्या है? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है अनब्रेकेबल। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एमसी मैरी कॉम द्वारा लिखित आत्मकथा का शीर्षक अनब्रेकेबल है। क्या है? अनब्रेकेबल है। ठीक है। और प्लेइंग टू विन किसने लिखा है? Playing to win LG Lafley Ronner Martin ने लिखा है। और no holding back, no holding back ये माइकल होल्डिंग ने लिखा है। इम्परफेक्ट संजय मांजरेकर ने लिखा है। नेक्स्ट है, पैंसठवीं राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों में किस फ़िल्म ने सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म पुरस्कार जीता था? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बाहुबली टू द कंक्लूजन. यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, पैंसठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार की घोषणा 2018 में की गई थी, जिसमें बेस्ट हिंदी फ़िल्म न्यूटन को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फ़िल्म का पुरस्कार दिया गया था और सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का अवार्ड दोस्तों बाहुबली टू द कंक्लूजन को दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अर्थशास्त्र विज्ञान के लिए वर्ष 2018 का नोबेल पुरस्कार विलियम डी नॉर्डहास और पॉल एम रोमर को दिया गया था। ये दोनों कहाँ के निवासी थे? तो याद रखिए दोस्तों, ये दोनों संयुक्त राज्य अमेरिका के निवासी थे। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा।
निजी और संवेदनशील जानकारी जैसे कि क्रेडिट कार्ड नंबर, व्यक्तिगत पहचान और खाता उपयोगीकर्ता नाम और पासवर्ड प्राप्त करने का धोखाधड़ी वाला कार्य है। क्या है? मैलवेयर है या ट्रोजन या हैकिंग या फिशिंग? तो याद रखिएगा, इसे दोस्तों फिशिंग कहा जाता है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिशिंग दोस्तों एक इलेक्ट्रॉनिक संचार में एक भरोसेमंद इकाई के रूप में प्रच्छन्न उपभोगकर्ता का नाम, पासवर्ड और क्रेडिट कार्ड विवरण आदि संवेदनशील जानकारी धोखाधड़ी से प्राप्त करने का प्रयास है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चित्रकूट जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? आप लोग बताइए, चित्रकूट जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका जवाब है दोस्तों छत्तीसगढ़ में। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले में इंद्रावती नदी पर है। ठीक है, यह जलप्रपात घोड़े की नाल के समान है और इसकी तुलना दोस्तों विश्व प्रसिद्ध नियाग्रा जलप्रपात से की जाती है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। वेनेजुएला देश की राजधानी है। वेनेजुएला देश की राजधानी है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है कराकस। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वेनेजुएला दक्षिण अमेरिका में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी दोस्तों कराकस है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी धातु का विश्व का सबसे बड़ा भंडार मौजूद है? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है थोरियम। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। थोरियम रेडियोधर्मी धातु का विश्व में सबसे बड़ा भंडार भारत में मौजूद है। थोरियम धातु की खोज दोस्तों 1828 में 1828 में बर्जीलियस ने थ्योराइट अयस्क के रूप में की थी। ठीक है, और याद रखिएगा विश्व में मोनोजाइट का सबसे बड़ा भंडार भारत के केरल राज्य में है। नेक्स्ट है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के एकमात्र द्वीपीय राज्य का नाम बताएं। ऑस्ट्रेलिया के एकमात्र द्वीपीय राज्य का नाम क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है तस्मानिया। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के मुख्य भूमि के दक्षिण में 240 किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक द्वीपीय प्रदेश दोस्तों तस्मानिया है। ठीक है, जिसे बास स्ट्रेट द्वारा अलग किया गया है। यह दोस्तों विश्व में 26वां सबसे बड़ा द्वीप है। इसकी राजधानी होबार्ट है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शहर गोदावरी नदी के किनारे स्थित नहीं है? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है नवसारी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नासिक, नांदेड़ और निजामाबाद शहर गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, किंतु नवसारी शहर पूर्णा नदी पर सूरत से 17 मील दक्षिण पूर्व में स्थित एक प्रसिद्ध नगर है। इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, नीलम संजीव रेड्डी के कार्यकाल के बाद भारत के राष्ट्रपति कौन बने थे?
आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ज्ञानी जैल सिंह। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नीलम संजीव रेड्डी के कार्यकाल के बाद भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह थे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम बताएँ जिन्होंने दो सौ अट्ठानवे से दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व के बीच शासन किया था और संपूर्ण भारत में साम्राज्य को बढ़ाया था। आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बिंदुसार। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बिंदुसार दोस्तों ये मौर्य वंश के राजा थे जो चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे। बिंदुसार को दोस्तों अमित्रघात, सिंहसेन तथा अजात शत्रु भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। और याद रखिएगा बिंदुसार मौर्य सम्राट अशोक के पिता थे। नेक्स्ट है मेखेला। मेखेला चादर यह राज्य की महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला पारंपरिक वस्त्र है। किस राज्य की महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला पारंपरिक वस्त्र है? तो याद रखिएगा असम। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। मेखेला चादर यह असम राज्य की महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला पारंपरिक वस्त्र है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर ने निम्न में से किस देश का राष्ट्रगान लिखा था? ऑप्शन आप सभी के सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बांग्लादेश। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के साथ साथ बांग्लादेश का राष्ट्रगान लिखा था। ठीक है, बांग्लादेश का राष्ट्रगान दोस्तों आमार सोनार बांग्ला है, इसे 1906 में लिखा गया था, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। वर्गीज कुरियन को किसके द्वारा राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था? आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, ऐसे ही प्रश्न इस बार भी UP Police एग्जाम में पूछे जाएँगे, इसलिए आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताते हुए चलिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है लाल बहादुर शास्त्री। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। वर्गीज कुरियन को लाल बहादुर शास्त्री द्वारा राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। वर्तमान में भारतीय संविधान के कितने भाग हैं? तो याद रखिएगा वर्तमान में भारतीय संविधान के 25 भाग हैं। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मुगल सम्राट जहांगीर ने में शालीमार बाग का निर्माण किया था, कहां पर? आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है कश्मीर। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। शालीमार बाग भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में विख्यात उद्यान है जो मुगल बाग का एक उदाहरण है। इसे दोस्तों मुगल बादशाह जहांगीर ने श्रीनगर में बनवाया था और श्रीनगर दोस्तों ये भारत के उत्तरतम राज्य जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है दोस्तों, वार्षिक भारतीय शास्त्रीय संगीत समारोह सवाई गंधर्व भीमसेन महोत्सव में आयोजित किया जाता है। कहाँ पर आयोजित किया जाता है आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है पुणे में। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सवाई गंधर्व भीमसेन महोत्सव पुणे में आयोजित एक वार्षिक भारतीय शास्त्रीय संगीत समारोह है, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है इलाहाबाद बैंक। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इलाहाबाद बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। इसकी स्थापना दोस्तों 1865 में की गई थी। 1865 में की गई थी। 2020 में दोस्तों इलाहाबाद बैंक का विलय इंडियन बैंक में कर दिया गया है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वैदिक सभ्यता किस नदी के तट पर विकसित हुई थी? आप लोग बताइए, किस नदी के तट पर वैदिक सभ्यता विकसित हुई थी? तो इसका जवाब है दोस्तों सरस्वती नदी के तट पर। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वैदिक सभ्यता सरस्वती नदी के किनारे विकसित हुई थी। वैदिक सभ्यता के दौरान ही वेदों की रचना हुई थी, इसे आप लोग याद रखिएगा। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। जुलाई 1944 में संयुक्त राष्ट्र ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की कल्पना की गई थी? तो इसका जवाब है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। जुलाई 1944 में संयुक्त राष्ट्र के ब्रिटेन सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष संगठन आईएमएफ की कल्पना की गई थी। यह दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो अपने सदस्य देशों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर नजर रखने का काम करती है। इसका मुख्यालय दोस्तों वाशिंगटन डीसी में है, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज की इस क्लास को यहीं पर आप समाप्त करते हैं। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे, इस बार भी UP Police एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।